नमस्कार दोस्तों, री एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज के इस लेक्चर में हम लोग मौलिक कर, कर्तव्य पर जो भी क्वेश्चन अब तक विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। और जैसा कि आप लोगों को जानकारी है कि इसके पूर्व में हम लोगों ने मौलिक कर्तव्य पर एक अवधारणात्मक समझ के रूप में एक लेक्चर लिया था और इस लेक्चर के अंतर्गत हम लोग विभिन्न प्रकार के तथ्यात्मक और वैकल्पिक प्रश्नों पर विचार करेंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं एक एक करके इन सवालों को। पहला क्वेश्चन है कि भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करने और उसे अक्षुण्ण रखने के मूल कर्तव्य को किस स्थान पर रखा गया है? तो इसको तीसरे स्थान पर रखा गया है। हमें इसके लिए एक बार जो भी प्रावधान उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में किया गया था उन दसों मौलिक कर्तव्यों को देखना होगा। और दूसरा क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मूल कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है? अनुच्छेद इक्यावन ए के अंतर्गत। इसी तरीके से हम लोग अगले सवाल पर आते हैं कि निम्नलिखित में से किसकी संस्तुति पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य को शामिल किया गया है? ये बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इसे भारतीय संविधान में शामिल किया गया था और यह स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुति के आधार पर लागू किया गया था। अगले क्वेश्चन है कि मौलिक कर्तव्यों को कब शामिल किया गया? तो जाहिर सी बात है कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इसे शामिल किया गया है। अगले सवाल पर हम लोग आते हैं कि भारत के संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किया गया है? भाग चार ए। कभी कभार इस सवाल का उत्तर देने के दौरान जल्दबाजी में लोग इस विकल्प को लगा देते हैं जो कि गलत है। यहाँ पर ऐसे सवालों को पढ़ने और उसके बाद उन विकल्पों को ध्यान से पढ़ने की आवश्यकता है, क्योंकि ऐसी स्थिति में जल्दबाजी करने पर विकल्प चार लगा दिया जाता है और ऐसे में यह सवाल गलत हो जाता है। तो हमें यह ध्यान में रखना होगा कि भाग चार नहीं बल्कि भाग चार ए है। तो हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि किस भारतीय संविधान संशोधन के द्वारा नागरिकों के लिए दस मूल कर्तव्य जोड़े गए हैं। पूर्व में भी बताया गया कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इसे जोड़ा गया है। हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल किए गए हैं। तो इसमें इक्यावन का को यानी कि विकल्प सी को जोड़ा गया है और इसके माध्यम से भाग चार का भी संविधान में जोड़ा गया था। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा चार का और इक्यावन का जोड़ा गया था, जिसमें दस मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया था। और इसी के बाद छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो में इसमें ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य भी जोड़ा गया और वर्तमान समय में भारतीय संविधान में कुल ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। अगले सवाल में आते हैं कि बयालीसवें संविधान संशोधन के दस आचार आदेशों को किस नाम से जाना जाता है? मौलिक कर्तव्य के रूप में। इसी तरीके से अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि बयालीसवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर से भारतीय संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा गया, यह है मौलिक कर्तव्य के रूप में इसे जाना जाता है। अगले सवाल के रूप में हम लोग बढ़ते हैं तो यह है कि मौलिक कर्तव्यों से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है।
इसे परमादेश के द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है, उन्हें संवैधानिक प्रक्रिया से बढ़ाया जा सकता है, अस्पष्ट विधियों की व्याख्या के लिए उनका प्रयोग किया जा सकता है। किसी विशिष्ट कर्तव्य का पालन करना संवैधानिक कानून के क्षेत्र में आता है जिसे न्यायालय निश्चित करता है। ये तीनों ही बातें सही हैं, किंतु ये पहला नहीं है, क्योंकि परमादेश हमेशा मौलिक अधिकार को प्रभावी करने के लिए उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के द्वारा क्रमशः अनुच्छेद 32 और अनुच्छेद 226 के अंतर्गत जारी किया जाता है। हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि भारत के आ, में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? न्यायालय से कार्यपालिका का पृथक्करण, ये अनुच्छेद उनचास के अंतर्गत, अनुच्छेद पचास के अंतर्गत इसे नीति निर्देशक तत्वों में शामिल किया गया है, अर्थात यह नहीं होगा। इसी तरीके से मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना, यह विकल्प बी इसमें सही उत्तर होगा। बच्चों के लिए मुफ्त अनिवार्य शिक्षा भी मौलिक अधिकार है। छुआछूत की परंपरा भी अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत अस्पृश्यता के अंत के रूप में मौलिक कर्तव्य अधिकारों के रूप में इसे जाना जाता है। तो इस तरीके से इसे इसके रूप में नहीं देखा जा सकता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि एक नागरिक के मूल कर्तव्यों में निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य सम्मिलित नहीं है? तो इसमें अस्पृश्यता के मिटाने, जैसा कि अभी पूर्व में हम लोगों ने देखा, नहीं है इसलिए पूछा है क्योंकि ये सत्रह के अंतर्गत अस्पृश्यता का अंत एक मौलिक अधिकार के रूप में जाना जाता है। तो हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों में सम्मिलित नहीं है? देश की रक्षा करना एवं राष्ट्र की सेवा करना ये शामिल है, इसलिए ये विकल्प नहीं होगा। हमारी संस्कृति की गौरवशाली परंपरा के महत्व को समझना और उसका परिरक्षण करना ये भी शामिल है, इसलिए ये नहीं होगा। ग्राम पंचायतों के गठन में सहायता करना यह चालीस के अंतर्गत है। चालीस के अंतर्गत नीति निर्देशक तत्व है, अर्थात ये मौलिक कर्तव्यों में नहीं है, अर्थात इसका सही उत्तर विकल्प बी होगा। और सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना तथा हिंसा से दूर रहना यह भी मौलिक कर्तव्यों के रूप में शामिल है, इसलिए यह भी इस प्रश्न का सही उत्तर नहीं होगा। सही उत्तर विकल्प सी होगा। और यह सभी जो है उत्तर नीति निर्देशक तत्वों से मौलिक कर्तव्यों के अंतर्गत शामिल होने के कारण से इस उत्तर का सही, इस सवाल का सही उत्तर नहीं होता है। हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकों के मूल कर्तव्यों में निम्नलिखित में से क्या है? मिश्रित संस्कृति की समृद्ध विरासत की रक्षा कर, सामाजिक अन्याय से कमजोर वर्ग की रक्षा करना, वैज्ञानिक मनोदशा और खोज की भावना का विकास करना, व्यक्तिक और सामूहिक कार्यकलापों के क्षेत्रों में उत्कृष्टता का प्रदान करना। इसमें यह नहीं होगा वाकई, क्योंकि सामाजिक न्याय अन्याय से शोषण और कमज़ोर वर्गों की रक्षा की बात अनुच्छेद छियालीस के अंतर्गत कही गई है, जिसमें कहा गया है कि राज्य समाज के कमज़ोर वर्गों की, विशेष करके एससी और एसटी वर्ग के सामाजिक और शैक्षणिक रूप से स्थिति को बेहतर बनाएगा तथा विभिन्न प्रकार के शोषण से उन्हें सामाजिक न्याय प्रदान करेगा। अर्थात इसमें वाक्य संख्या एक, तीन और चार ये सही होंगे। तो हम इसके विकल्प कर देखेंगे तो इसमें ये विकल्प सही होता है, एक, तीन और चार, जो कि I S pre दो हज़ार बारह में पूछा भी गया है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किस एक का संरक्षण भारतीय नागरिक का मूल कर्तव्य है। तो राष्ट्रीय ध्वज का इसमें सम्मान करना, आदर करना, यह भारतीय संविधान के अंतर्गत एक नागरिक मूल कर्तव्य के अंतर्गत आता है। इसी तरीके से ग्राम पंचायत नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है, वन्य प्राणी भी नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति भी छियालीस के अंतर्गत नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है। इसलिए इस सवाल का सही उत्तर इसमें विकल्प बी होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार हो। तो इसे अनुच्छेद इक्यावन का के अंतर्गत जोड़ा गया है। यहाँ पर एक क्वेश्चन जो है ये कंफ्यूज करता है ये सेंटेंस, इसलिए क्योंकि पर्यावरण के संरक्षण के संदर्भ में जो व्यवस्थाएं हैं वो अड़तालीस ए के अंतर्गत की गई हैं, किंतु यहाँ पर ध्यान होगा कि जब यहाँ पर कर्तव्य की बात कही गई है तो यह कर्तव्य जो है हमेशा नागरिकों से जुड़ा हुआ है, जो कि इक्यावन का के अंतर्गत है। अगर वो राज्य के लिए कहा होता कि राज्य को यह प्रयास करना होगा कि पर्यावरण संरक्षण तथा वन्य और वन्य जीवों की रक्षा, तो यह अड़तालीस ये हो जाता है। और यहाँ पर चूंकि कर्तव्य पूछा है इसलिए ये विकल्प सही होगा और ये यहाँ पर गलत हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। तो राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों की रक्षा करना, यह नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत भाग चार के अंतर्गत इसका उल्लेख किया गया है, अर्थात यह इसका सही उत्तर होगा और यही मौलिक कर्तव्यों में शामिल नहीं है। और अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं। तो इसमें वर्तमान समय में ग्यारह हैं। हालांकि मूल रूप से अगर ये पूछा जाता कि भारतीय संविधान में प्रारंभ में उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में कितने मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था तो वहाँ पे दस होता, लेकिन छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो के माध्यम से ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया है, जिसमें जीरो से छः वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों के अभिभावक और संरक्षकों के लिए यह कर्तव्य होगा कि उन्हें शिक्षा का पर्याप्त अवसर उपलब्ध करवाएं। तो ध्यान रहे कि मौलिक कर्तव्यों के संदर्भ में स्थिति यह है कि संविधान लागू होने पर इसमें कोई भी मौलिक कर्तव्य नहीं थे, बाद में इसमें दस जोड़ा गया और अंत में एक और जोड़ा गया, अर्थात वर्तमान समय में इसमें ग्यारह मौलिक कर्तव्य आते हैं। हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व तो भारतीय संविधान के भाग चार ए में वर्णित नहीं है? राष्ट्रध्वज का पालन करना यह है, भारत के सभी लोगों के बीच भाईचारे की भावना का विकास करना है, माता पिता गुरुओं की आदर करना, यद्यपि ये नैतिक रूप से बात सही है और करना चाहिए, किंतु भाग चार ए के अंतर्गत इसका वर्णन नहीं किया गया, अर्थात ये विकल्प एक सही होगा, यही विकल्प इसका जो है सही उत्तर होगा। भारतीय निम्नलिखित में से कौन सा तत्व भारतीय संविधान के भाग चार ए में वर्णित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा तत्व भारतीय संविधान के भाग चार ए में वर्णित नहीं है? राष्ट्रीय ध्वज का आदर करना ये है। इसी तरीके से भारत के सभी लोगों के बीच भाईचारे की भावना का विकास करना, गुरुओं के यह सवाल यहाँ पर दो बार रिपीट हो गया है और हमने इसका पूर्व में ही वर्णन कर लिया है, तो इसका भी उत्तर जो है विकल्प सी ही होगा, जैसा कि पूर्व में बताया गया, क्वेश्चन एक बार रिपीट हो गया है। अगले सवाल पर हम लोग बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? लोक चुनाव में मतदान करना, ये कर्तव्य के रूप में नहीं है, हालांकि इसमें चार विकल्प होना चाहिए, लेकिन पहला ही विकल्प है कि लोक चुनाव में मतदान नहीं करना, तो यही इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? भाग दो नागरिकता से संबंधित है, जाहिर सी बात है। पहला भाग जो है संघ एवं राज्य से है, जबकि हम लोग भाग के लेक्चर पर विचार कर रहे थे, अध्ययन कर रहे थे, तो वहाँ पर ये चीज़ें आप लोगों ने देखा था कि भाग एक जो है वो संघ एवं राज्यों से संबंधित है, भाग दो नागरिकता से, तीन जो है मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार से सही है, चार जो है नीति निर्देशक तत्वों से सही है, मौलिक कर्तव्य यही इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि यह जो है चार का के अंतर्गत इसका वर्णन किया गया है। तो हम अगले सवाल की तरफ जो है बढ़ते हैं कि भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें, यह मौलिक कर्तव्यों में शामिल, इसमें किसी भी तरीके का कोई विवाद नहीं है। तो इस तरीके से आप लोगों ने देखा कि पीसीएस और अन्य सभी स्तर और अन्य सभी परीक्षाओं में जिस तरीके से मौलिक कर्तव्य से क्वेश्चन पूछे गए थे, इन सभी क्वेश्चन को अगर हम लोग अपने लेक्चर में खोजने का प्रयास करें तो वहाँ पर भी इसका संतोषजनक उत्तर प्राप्त हो जाता है। ऐसी स्थिति में लेक्चर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उससे न केवल तथ्यात्मक विषयों की बल्कि परीक्षा के संदर्भ में एक अवधारणात्मक समझ की भी जानकारी हो जाती है। तो निश्चित तौर पर आज के इस लेक्चर में हम लोगों ने मौलिक कर्तव्य पर जो भी पूर्व में प्रश्न पूछे जा चुके हैं उसका भी अध्ययन कर लिए। इस रूप में आज के लेक्चर के बाद ये मौलिक कर्तव्य का टॉपिक पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है और हम अगले लेक्चर में वर्तमान समय में जो भी संघ और राज्य के अंतर्गत जो है संघ की कार्यपालिका पर जो व्यवस्था पर चर्चा कर रहे हैं, संघ की कार्यपालिका के अंतर्गत राष्ट्रपति और इसी तरीके से प्रधानमंत्री सहित मंत्रिपरिषद या कैबिनेट की व्यवस्था, महान्यायवादी की व्यवस्था का हम लोग अध्ययन कर रहे हैं। इस पे आधारित भी सवाल को अगले लेक्चर में लेकर के मिलेंगे। तब तक आप लोग अपनी तैयारी को एक सही दिशा में बढ़ाने का प्रयास करते रहिए। पुनः हम लोगों से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।